तो hello friends, welcome to another video of stock market. आज हम डिस्कस करने वाले AU Small Finance Bank Limited के बारे में। It's a trending stock. जब इसका प्राइस नियर अबाउट थाउजेंड था तब से मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक में बाइंग आउटलुक दिया था। अभी ये स्टॉक नियर अबाउट फोर्टीन हंड्रेड के करीब पहुंच गया है। हालांकि इसका मार्केट कैप forty two thousand three hundred and fifty seven है। ये वन ऑफ द सबसे बेस्ट बैंक में से इन पीएसयू सेक्टर जो आगे जाके बहुत बड़ा बैंक बन सकता है। इसका P thirty six point one is very decent. Current return on capital employed eight point nine nine and return on equity twenty two point three. Fifty two weeks high thirteen ninety, fifty two weeks low six sixteen. Current price one thousand three hundred and fifty three. Now अगर इस पर्टिकुलर स्टॉक के हम पीएस के साथ कंपेयर करें तो AU Small Finance Bank is number seven according to market cap. ये बंधन बैंक का and AU Small Finance Bank का market cap more or less same है, बट थोड़ा एक्सपेंसिव है AU Small Finance Bank. But अगर इस पर्टिकुलर कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट को देखें तो रिजल्ट सबसे अच्छे है, क्योंकि जहाँ पे सारे बैंक के एनपीए बढ़े हैं एंड रेवेन्यू प्रॉफिट घटा है, वही AU Small Finance Bank ने मार्च क्वार्टर से जून का रिजल्ट सबसे अच्छा है। हालांकि दिसंबर सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट इनका सबसे अच्छा था, फिर भी अगर हम रेवेन्यू प्रोस्पेक्टिव से देखें तो थर्टीन फिफ्टी थ्री का रेवेन्यू आया है, फाइनेंसिंग प्रॉफिट नाइन्टी करोड़ जो कि लास्ट दो क्वार्टर में नेगेटिव सेवेंटी फोर और नेगेटिव एट्टी वन करोड़ था। फाइनेंसिंग प्रॉफिट अच्छे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 275 करोड़, जहाँ पे अदर इनकम इनके घटे हैं। हालांकि दिसंबर क्वार्टर में अदर इनकम सबसे ज़्यादा था, इसलिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी सबसे ज़्यादा आया था। But in this particular quarter March quarter comparison other income घटे हैं, बट फिर भी profit before tax 275 crore against 196 crore and net profit 203 crore against 169 crore. So profitability के फिगर्स तो बहुत अच्छे। ग्रॉस एनपीए 4.31 है, नेट एनपीए 2.26। हालांकि comparing to their March segment June के एनपीए बढ़े हैं, सभी बैंक का एनपीए बढ़े हैं। सितंबर तक ये पेन उनको रहेगा। आफ्टर दैट अगर कोविड का सिचुएशन अंडर कंट्रोल होता है तो एनपीए घटेंगे एंड सारे बैंक का प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ेगा एंड तब सारे बैंक्स में बाइंग आएगा। लेकिन मार्केट पहले से ही फैक्टर्स को डिस्काउंट कर रहा है, इसलिए जिस तरह से निफ्टी में बढ़ोतरी आया है, बैंक निफ्टी एक रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। बट ये सारे जो बैंक्स है अभी एक अट्रैक्टिव रेट है, अगर आप इसमें अभी से इन्वेस्ट करोगे तो at the end of the year सारे बैंक्स में आपको अच्छा खासा रिटर्न भी मिलेगा। इस पर्टिकुलर कंपनी का कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ फाइव ईयर्स में thirty seven percent, compounding profit growth five years में फोर्टी वन परसेंट, स्टॉक का सीएजीआर प्राइस ग्रोथ जो है थ्री ईयर्स में twenty three percent, one year में eighty five percent, return on equity बहुत अच्छे नाइनटीन टू ट्वेंटी टू परसेंट के बीच। प्रोमोटर्स होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो प्रोमोटर्स के पास twenty eight point four one का स्टेक है, एफआई के पास thirty one point nine zero, DI के पास twenty one point three eight and public holding eighteen point three two. सबसे बढ़िया जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है इसी पर्टिकुलर बैंक के पास है, क्योंकि डीआईएफआई का मिलकर नियर अबाउट फिफ्टी टू परसेंट का स्टेक है, यानी सभी बुलिश है। पब्लिक होल्डिंग अच्छा है, प्रोमोटर्स के पास कंट्रोलिंग स्टेक तो नहीं है, लेकिन प्रोमोटर्स के पास भी अच्छा खासा स्टेक है। तो ये था स्मॉल फाइनेंस बैंक को लेकर एनालिसिस। इस स्टॉक प्राइस में भी आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन लॉन्गर होराइजन के लिए। डे ट्रेडिंग का टिप्स मैं नहीं देता, हमेशा से ही तीन से पाँच साल का आपको होराइजन रखना पड़ेगा। एंड अगर नेक्स्ट सिक्स मंथ का भी आउटलुक देखें तो उसमें भी स्टॉक का जो प्राइस है वो वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर तक जाने का चांस है। टेन परसेंट का return is not that bad in the next three month. तो ये थे स्टॉक को लेके एक analysis and update. Video informative अच्छा लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। See you in the next video, till then good bye.